हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे और YOUTUBE ही देख रहे होंगे और अभी तक इस काले वाले चीज़ को डिलीट कर दिया होगा। नहीं किया है तो अभी वीडियो मिनिमाइज करें और जाके पहले डिलीट कर दें, ठीक है। और आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है दोस्तों। आज के वीडियो बनाते हुए मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है क्योंकि आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि टिकटॉक से अपना अकाउंट कैसे डिलीट करें। जी हां दोस्तों, आप टिकटॉक से अपना अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं और बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे दोस्तों। तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि टिकटॉक से अपना अकाउंट हमेशा के लिए कैसे डिलीट करें, टिकटॉक से अपना अकाउंट परमानेंटली कैसे डिलीट करें। जी हाँ दोस्तों, आप अपना अकाउंट टिकटॉक से परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं और उसको डिलीट करके आप टिकटॉक को भी डिलीट कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में पूरा डिटेल आपको मिलने वाला है दोस्तों। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को अंत तक देखिए और अच्छे से समझिए। और आप जितना हो सके इंडियन ऐप्स का इस्तेमाल करें, कोई भी चाइनीज़ ऐप का इस्तेमाल ना करें, ठीक है दोस्तों। तो आज मैंने सारे चाइनीज़ ऐप को साइड करके रखा हुआ है और मैं सारे चाइनीज़ ऐप्स से अकाउंट परमानेंटली डिलीट करना बताऊंगा और उसके बाद मैं ये सारे ऐप डिलीट कर दूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने सारे चाइनीज़ ऐप को यहाँ पे एक जगह जमा करके रखा हुआ है, जैसे मैं टिकटॉक, लाइकी, हेलो, यूसी ब्राउज़र, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इतने सारे चाइनीज़ ऐप को मैंने इकट्ठा करके रखा हुआ है और इनसे मैं परमानेंटली अकाउंट डिलीट करके इन सब को डिलीट मारूंगा। जैसा कि आप जानते हैं कि पहले कुछ दिन रिमूव चाइना ऐप का नाम से एक ऐप आया था जिसको प्ले स्टोर ने अभी डिलीट कर दिया और वो मेरे पास है, ठीक है, जिससे ये पता चलता था कि आपके फ़ोन में कितने चाइनीज़ ऐप हैं। तो उसको प्ले स्टोर ने डिलीट कर दिया है दोस्तों, क्योंकि अभी प्ले स्टोर गूगल सब चाइना के साथ है, ठीक है। तो चलिए हम कोई और मुद्दा उठाए बिना अपने टिकटॉक अकाउंट से परमानेंटली टिकटॉक को डिलीट कर देते हैं, टिकटॉक अकाउंट को डिलीट कर देते हैं। तो सिंपली इसके लिए आपको अपना टिकटॉक ओपन करना है दोस्तों, ठीक है। टिकटॉक ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको मी आपके प्रोफाइल पे आ जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं प्रोफाइल पे आ जाता हूँ। अब यहाँ पे आपको कॉर्नर पे थ्री डॉट का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपको थ्री डॉट का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे manage my account, privacy and safety, content preferences, balance, share profile, बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है मैनेज my account पे, ठीक है। अब यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए my tick code, phone number, email, password, security, save login information और यहाँ लास्ट में आपको डिलीट अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ।
तो यहाँ पे मैंने जैसे ही क्लिक किया, यहाँ पे देखिए कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल गया और ये प्रोसेसिंग हो रहा है, ठीक है। Verification to continue you need to log in your associated Facebook account first. तो यहाँ पे मैं कंटिन्यू करता हूँ क्योंकि मैंने इसे Facebook से लॉगिन किया था दोस्तों। मेरा एक और अकाउंट है जिसमें मैं फ़ोन नंबर से लॉगिन किया हूँ, उसको भी मैं डिलीट कर दूँगा, ठीक है। तो अभी मैं इसको डिलीट करता हूँ दोस्तों, उसके बाद मैं उसको आपको डिलीट करना बताऊँगा। तो सिंपली आपको कंटिन्यू करना है दोस्तों। कंटिन्यू करने के बाद आपका Facebook लॉगिन होगा, फिर से ये प्रोसेसिंग लेगा, ठीक है। ये आपका इतना अलाउ परमिशन मांगता है दोस्तों कि आप सारे परमिशन इसको दे देते हैं और बिना कुछ सोचे समझे आप सभी ऐप पे भरोसा कर लेते हैं। लेकिन चाइनीज़ हमेशा से ख़तरनाक रहे हैं दोस्तों और इनका ऐप भी हमेशा से ख़तरनाक रहा है, जो कि इंडियन यूजर्स के प्राइवेसी को हैकर्स के पास बेच देते हैं बहुत कम दाम में, जैसा कि अभी ट्रू कॉलर ने किया है, ठीक है। तो यहाँ पे डिलीट अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, तो सिंपली इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ और डिलीट अकाउंट पे मैं क्लिक करके यहाँ से डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे कंफर्मेशन हो रहा है दोस्तों और डिलीट अकाउंट पे मैंने क्लिक किया है। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है। तो यहाँ फिर से मैं एक बार डिलीट डिलीट अकाउंट पे क्लिक करके यहाँ पे डिलीट पे क्लिक कर देता हूँ। Something went wrong, please try again. यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों इसका confirmation, if you delete your account you will no longer be able to log in in TikTok with with that account, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों ये इसका कुछ टर्म एंड कंडीशन था जो मैं पढ़ना भूल गया था, तो अभी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। वो तीस दिन के बाद ऑटोमेटिक अपना डीएक्टिवेट हो जाएगा आपका अकाउंट और डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे लोडिंग हो रहा है दोस्तों, यहाँ पे मेरा नेटवर्क स्लो है, ये सब करने के लिए नेट फास्ट चाहिए, ठीक है। तो यहाँ फिर से मैं कंटिन्यू करता हूँ दोस्तों। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं you are already log in. तो यहाँ पे मेरा दूसरा अकाउंट लॉगिन हो चुका है दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी कोई और अकाउंट था और यहाँ पे अभी कोई और अकाउंट है और वो वाला अकाउंट डिलीट हो चुका है, डिलीट सक्सेसफुल हो चुका है दोस्तों। और यहाँ पे जो मेरा फ़ोन नंबर से लॉगिन है वो वाला अकाउंट यहाँ पे लॉगिन हो चुका है और वो वाला अकाउंट जो था मेरा डिलीट हो चुका है। तो इस तरह से आप अपना अकाउंट permanently delete कर सकते हैं टिकटॉक से। और इसको भी मैं आपको डिलीट करना बताऊंगा आगे के वीडियो में। और आगे के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि अपना लाइकी से परमानेंटली अकाउंट कैसे डिलीट करें, हेलो से कैसे डिलीट करें, और यूसी ब्राउज़र में आपने अभी लॉगिन किया है तो इससे कैसे डिलीट करें, और एक्सजेंडर, ये सारे चाइनीज ऐप है दोस्तों, जिसको आपको अपने फ़ोन में नहीं रखना है, सारे को डिलीट कर देना है। तो मुझे उम्मीद है आज का वीडियो ये पसंद आया होगा आपको। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, ताकि मैं जब भी नई VIDEO UPLOAD करूँ तो NOTIFICATION मिले सबसे पहले आपको। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।